एक बार की बात है एक मा बेटा मेला देखने गये थोड़ी देर तक दोनों साथ साथ गूमते रहें थोड़ी देर के बाद बच्चा मा से चिटक कर मदारी का खेल देखने लग गया जैसे ही खेल में खत्म हुआ उसे मा की याद आई मा को अपने साथ ना पाकर वह जोर जोर से रोने लगा मा मा चिलाने लगा उसको रोता देखकर मेला केमेटी वाले वहां आ गए सभी लोग उस बच्चे को चुप कराने का प्रयास करने लगे वह केवल मा ही मा करता रहा मेला अधिकारियों ने उसकी मा का नाम पूछा तो बच्चा नाम बताने में असमर था फिर उसे पूछा अच्छा तेरी मा कैसी है वह बोला मेरी मा सबसे खुबसूरत है वह बहुत ही सुन्दर देखती है मेला अधिकारी मेले में आई हुई एक से एक सुन्दर महिलाओं को उसके पास लाते रहें और पूछते रहें कि क्या ये तुम्हारी मा है बच्चे को जितने भी सुन्दर सुन्दर महिलाएं दिखलाई गई उन सब के लिए उसने मना कर दिया और रोता रहा अंद में मेला दिकारी भी एक और ठक कर बैठ गए साम के छे बज गए मेला भी खत्म होने वाला था इतने में एक काली कलूटी सी मेला जिसके चहरे पर दाग था उधर से निकली और बच्चा उचल कर उस मेला से लिपड़ गया बोला ये ही मेरी माँ है पास बैठे मेला दिकारी हैरान थे कि इस मेला को ये सबसे सुन्दर बता रहा है वैसे सचाई जो यही है कि एक बच्चा की नजर में उसकी मा संसार की सबसे सुन्दर मा होती है और एक मा की नजर में उसका बेटा संसार का सबसे सुन्दर बेटा होता है दोस्तों अगर आप भी अपने माँ से करते हैं बेहत्वी प्यार तो हमारे वीडियो को लाइक और सिस्क्राइब ज़रूर कर दीजिएगा साथे साथ बेल आइकन को दबाना मत बूलिएगा क्योंकि यहाँ पर हम लाते रहते हैं एक से एक बेहत्रिन कहानिया